नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। तो आज हम बात करेंगे ICICI बैंक में निकली हुई रिक्रूटमेंट के बारे में पूरी डिटेल में। तो उससे पहले अगर आप हमारे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो जाए। और मैं बताना चाहूँगा अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग जो रिक्रूटमेंट है वो आउट होके निकल के आ चुकी हैं, तो उसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊँगा। इसके लिए आप जुड़े रहिएगा हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और बताना चाहूँगा इसके अलावा और कई रिक्रूटमेंट जो है वो आउट हो चुकी हैं, जिनके वीडियो बना के मैंने लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहाँ पे भी चेक करके उन वीडियोस के थ्रू अप्लाई चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले अब हम बात करेंगे इस रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि सबसे पहला है ऑर्गेनाइजेशन नेम। तो ऑर्गेनाइजेशन नेम जो रहेगा ICICI bank limited. Post name की अगर हम बात करें, अलग अलग पोस्ट है, branch credit manager, branch manager, senior officer, account manager, relationship manager और एचआर मैनेजर। और इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ जो पोस्ट काउंट है वो चेंज होता रहता है डे बाय डे। आप चेक करके वहाँ से अप्लाई ऑनलाइन जो आपके इसके लिए अप्लाई कर लेना है, ठीक है जी। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिटेल में चेक करके अप्लाई ज़रूर करिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट इसके बारे में। नेक्स्ट हम बात करेंगे एम्प्लॉयमेंट टाइप का। एम्प्लॉयमेंट टाइप मतलब कि बैंक, ये ये जो आपकी रिक्रूटमेंट है वो किस टाइप की है, तो ये बैंक जॉब है, ठीक है जी। उसके लिए जो अप्लाई कर सकते हैं all India male and female candidates दोनों ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो नील रहेगी इसके लिए। Job location all over India रहेगा। ऑल ओवर इंडिया से मतलब है जो रिक्रूटमेंट रहती है वो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली है, तो अलग अलग स्टेट में रहेगी। जिस भी स्टेट में होगा वहाँ पर मैंशन किया होता है। जिस भी रिक्रूटमेंट के लिए आप अप्लाई करना चाहें आप क्लिक करेंगे, फर्दर आपको उसकी डिटेल जो है वो दे दी जाएगी, क्या क्या क्वालिफिकेशन रहेगी और उसके लिए जॉब पोस्ट के लिए क्या क्या क्राइटेरिया उन्होंने दिया वो वहाँ मेंशन होता है, तो आप चेक कर सकते हैं। और जॉब लोकेशन भी आपको हर एक जॉब के ऊपर अलग अलग दी हो सकती है, ठीक है जी। तो चेक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की, इसके लिए अलग अलग जो है जॉब पोस्ट जॉब पोस्ट के अकॉर्डिंगली आपकी क्वालिफिकेशन रहती है। Tenth, twelfth, graduation, post graduation वाले जिन्होंने रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से अप्लाई किया हुआ है, जो किया हुआ है आपने क्वालिफिकेशन में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे जो है इसमें वेरियस पोस्ट जो है वो आउट रहती हैं, ठीक है जी। और आपकी सिलेक्शन जो रहती है वो इंटरव्यू के अकॉर्डिंगली ही होती है। और अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, तो मैं आपको इसके लिए जो है लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके नोटिफिकेशन चेक करके अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है जी। सो फाइनल आपकी जो सिलेक्शन रहेगी वो इंटरव्यू के बेसिस पे ही रहती है, चाहे वो कोई भी पोस्ट हो। तो आप उसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कीजिए, आपको खुद ब खुद जो है बाकी फर्दर कम्युनिकेशन टीम की तरफ से आ जाएगा। सो मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।